आप देख रहे हैं MNS news, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS news live में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं bollywood जगत की कुछ खास खबरें। तीसरी बार प्रेग्नेंट है जेनेलिया देशमुख, पति रितेश संग इवेंट में आई नजर। जी हाँ, bollywood एक्ट्रेस जेनेलिया देशमुख और अभिनेता रितेश देशमुख की जोड़ी फैंस को ऑन स्क्रीन ही नहीं ऑफ स्क्रीन भी पसंद है। ये क्यूट कपल हमेशा ही फैंस का दिल जीत लेता है और अक्सर फैंस भी उन पर प्यार लुटाते हैं। हाल ही में रितेश जेनेलिया एक इवेंट में साथ आए तो एक्ट्रेस की तीसरी प्रेगनेंसी को लेकर सोशल मीडिया यूजर्स कमेंट्स करने लगे हैं। इवेंट्स में पहुंचे रितेश जेनेलिया। जी हाँ, दरअसल हाल ही में जेनेलिया देशमुख और रितेश देशमुख एक इवेंट्स में पहुंचे हैं। हमेशा की तरह ही दोनों साथ में बेहद क्यूट दिख रहे थे और पेपराजी के लिए रुक कर उन्होंने पोज दिए। हालांकि इस बार जिस बात पर नेटिजन्स की नज़र रुक गई वो जेनेलिया की ड्रेस और अपना पेट था। दरअसल वीडियो में जेनेलिया को देखकर कई सोशल मीडिया यूजर्स ने कमेंट्स किया है कि क्या वो प्रेग्नेंट है। वीडियो में जिस तरह से जेनेलिया अपना पेट पर हाथ रख रही है उससे लोगों की उत्सुकता और भी जग गई है। सोशल मीडिया पर जेनेलिया की प्रेगनेंसी को लेकर कई कमेंट्स हैं। जेनेलिया रितेश के हैं दो बच्चे। बता दें कि जेनेलिया और रितेश की गिनती सिनेमा के क्यूटेस्ट कपल में होती है। जी हाँ, दोनों सोशल मीडिया पर भी अक्सर मस्ती मजाक वाले वीडियोस शेयर करते रहते हैं जिन्हें फैंस पसंद करते हैं। याद दिला दें कि रितेश और जेनेलिया ये ने 2 फरवरी 2012 को शादी की थी। रितेश जेनेलिया के दो बच्चे हैं। पहले बेटे रियान का जन्म 25 नवंबर 2014 को हुआ था, तो वही दूसरे बेटे राहिल का जन्म 1 जून 2016 को हुआ था। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। सिद्धार्थ और कियारा ने व्हाइट आउटफिट में किया ट्विन सेट किए कपल गोल्स। जी हाँ, bollywood के स्टार जोड़ी सिद्धार्थ मल्होत्रा और कियारा आडवाणी इस साल फरवरी में शादी के बंधन में बने थे। दिलचस्प बात यह है कि कियारा आडवाणी सिद्धार्थ मल्होत्रा, जिन्होंने अपनी शादी तक अपने रिश्तों को गुप्त रखा था, अब सोशल मीडिया अक्सर अपने फैंस के लिए कुछ प्यारी PDA moments share करती रहती है। हाल ही में इस स्टार्स जोड़ी को मुंबई में एक साथ देखा गया, जहां वे एक प्रोजेक्ट के लिए एक साथ शूटिंग कर रहे थे। कियारा आडवाणी सिद्धार्थ मल्होत्रा ने व्हाइट कलर की किया ट्विन। इस बेहद प्यार करने वाले जोड़े को शनिवार यानी 9 सितंबर की रात को मुंबई के एक स्टूडियो में एक साथ देखा गया, जहां वे एक अभी तक घोषित प्रोजेक्ट के लिए एक साथ शूटिंग कर रहे थे।
सिद्धार्थ मल्होत्रा, कियारा आडवाणी, जिन्होंने फिल्म की शूटिंग पूरी कर ली थी, जब पेपराजी फोटोग्राफर्स ने उन्हें देखा तो वे हाथ में हाथ डाले चलते नजर आए। जी हाँ, दिलचस्प बात यह है कि जो तस्वीर वीडियोस अब VIRAL हो रहे हैं उनमें शेरशाह की जोड़ी सफ़ेद जोड़े में ट्विनिंग करती नजर आ रही है। जब वह अपनी पत्नी के साथ शूटिंग वेन्यू से बाहर निकले तो वॉर एक्ट हमेशा की तरह एक कैजुअल सफ़ेद टी शर्ट में खूबसूरत लग रहे थे, जिसे उन्होंने नीले ट्रैक पैंट, सफ़ेद स्नीकर्स के साथ जोड़ा था। दूसरी ओर सत्य प्रेम की कथा एक्ट्रेस सफ़ेद स्लीवलेस टी शर्ट, हल्के नीले रंग की धारीदार डेनिम पैंट में बहुत सुंदर लग रही थी। उन्होंने अपने लुक को डेवी मेकअप की फ्री हेयरवुड सफ़ेद स्नीकर्स की एक जोड़ी के साथ पूरा किया। सिद्धार्थ कियारा का वर्क फ्रंट। जैसा कि पहले बताया गया था कि सिद्धार्थ मल्होत्रा आने वाली फिल्म योद्धा में एक सेना अधिकारी की भूमिका निभाने के लिए तैयार है। ये मोस्ट अवेटेड प्रोजेक्ट इस साल दिसंबर की से स्क्रीन पर आएगा। जी हाँ, सिद्धार्थ मल्होत्रा और आने वाली Amazon Prime series India police force के साथ अपना OTT debut कर रहे हैं। रोहित शेट्टी निर्देशित ये फिल्म इस दिवाली सीजन में अपने ग्रैंड प्रीमियर के लिए तैयार है। ऐसा कहा जाता है कि वह आने वाले पुलिस थ्रिलर राउडी राठौड़ 2 में लीड रोल निभाने के लिए भी बातचीत कर रहे हैं। दूसरी ओर कियारा आडवाणी लंबे समय के बाद आगामी तेलुगु फिल्म गेम चेंजर से साउथ सिनेमा में वापसी करने के लिए तैयार है। फिल्म जिसमें तेलुगु सुपरस्टार रामचरण मुख्य भूमिका में है। निर्देशन अनुभवी निर्देशक एस जयशंकर ने किया है। गेम चेंजर जनवरी 2024 में स्क्रीन पर आने के लिए तैयार है। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। आलिया ने खास अंदाज में मनाया ब्रह्मास्त्र के एक साल होने की जश्न, साझा किया BTS videos. जी हाँ, आयान मुखर्जी की ब्रह्मास्त्र पार्ट 1 शिवा को आज एक साल पूरा हो गया है। 5 साल तक बनने के बाद ये फिल्म पिछले साल रिलीज हुई थी। जी हाँ, फिल्म का पहला भाग बॉक्स ऑफिस पर सफल साबित हुआ था। अब प्रशंसकों को इसके भाग 2 और भाग 3 का इंतजार है। इस बीच फिल्म की मुख्य अभिनेत्री आलिया भट्ट ने इस फिल्म जड़ी कुछ खास यादें साझा की है। आलिया ने साझा किया वीडियोस। उन्होंने फिल्म के निर्माण के दौरान की एक BTS video साझा किया है। इस वीडियो में रणबीर कपूर और आलिया के बीच कुछ अनदेखे रोमांटिक पल भी है। जी हाँ, ब्रह्मास्त्र आलिया के लिए इसलिए भी खास है क्योंकि फिल्म के दौरान उन्हें प्यार हो गया और रिलीज होने से पहले ही उन्होंने रणवीर से शादी कर ली थी। इस वीडियो में आलिया और आयान के बीच कई मज़ेदार पल भी देखने को मिलते हैं। एक सीन में डायरेक्टर को सीन समझाते हुए देखा जा सकता है। एक अन्य सीन में रणवीर और आलिया को कार में मस्ती करते हुए देखा जा सकता है। इसी तरह अभिनेत्री ने फिल्म से जुड़े बहुत से अनदेखे पल फैंस के साथ साझा किए हैं। दोनों पार्ट पर चल रहा काम। जी हाँ, बता दें कि फिल्म के एक साल पूरे होने पर आयान ने दूसरे भाग से जहां अपडेट भी दिए हैं। उन्होंने फिल्म की एक प्रारंभिक कलाकृति साझा की है जिसका नाम ब्रह्मास्त्र पार्ट 2 देव है। इससे पहले आयान ने घोषणा की थी कि वह ब्रह्मास्त्र के पार्ट 2 और पार्ट 3 की शूटिंग एक साथ करने जा रहे हैं। उन्होंने खुद को शूटिंग के लिए एक समय सीमा भी दी है और अस्थायी रूप से भाग 2 और भाग 3 की रिलीज का समय दिसंबर 2026 और दिसंबर 2027 घोषित किया है। इसकी दूसरी किस्त में कथित तौर पर रणवीर सिंह और दीपिका पादुकोण अभिनय करने वाले हैं। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराएगी आपका रूबरू। तब तक देखते रहिए MNS news network. मेरे साथ ये नीरज अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है MNS news network और आप देख रहे हैं MNS news.